Hello friends, welcome to your own channel Civils Taiyari. आज डेट है थर्टीथ जून 2020 और आज हम कॉम्प्रिहेंसिव न्यूज़ एनालिसिस का डिस्कशन करेंगे। तो उस कॉम्प्रिहेंसिव न्यूज़ एनालिसिस शुरू करने से पहले डेली आंसर राइटिंग चैलेंज के क्वेश्चंस देखते हैं। पहला क्वेश्चन जो आज हमें देखना है वो है annexation of West Bank by Israel will not only create a huge humanitarian crisis but it will also put India in a diplomatic bind. Comment. तो आपको बताना है कि इजरायल द्वारा पश्चिम बैंक का अनुबंधन न केवल एक विशाल मानवीय संकट पैदा करेगा बल्कि भारत को एक राजनयिक बंधन में भी डालेगा। इस पर आपको टिप्पणी करनी है। तो आज हम देखेंगे कि क्या असर पड़ने वाला है इजराइल का जो यूनिलेटरल एनेक्सेशन है वेस्ट बैंक का, जो कि पैलेस्टीन की टेरिटरी में आता है, तो उसका क्या इफेक्ट पड़ेगा और उससे कैसे ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस क्रिएट होगा। तो ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है और इसको सॉल्व करने के लिए आज हम आर्टिकल डिस्कशन डिस्कशन करेंगे। उसके बाद आप आंसर राइटिंग करके और उसको आप डाल सकते हैं हमारे ग्रुप पर at the rate civils Taiyari group, at the rate civils Taiyari group, इस पर आप डाल सकते हैं जिससे कि आंसर चेक हो जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है पेपर नंबर वन से। The severity of hunger crisis makes it necessary for policy makers to temporarily launch universal PDS instead of one nation one card, substantiate. तो भूख संकट की गंभीरता नीति निर्माताओं के लिए के, को देखते हुए नीति निर्माताओं के लिए आवश्यक है कि वे one nation one ration card के बजाय अस्थायी तौर पर यूनिवर्सल पीडीएस लॉन्च करें। इसे समझाइए। तो ये दो आर्टिकल्स हैं जो आज आपको डिस्कस देखने हैं और इनके लिए हम रेलेवेंट एडिटोरियल्स का डिस्कशन करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सो गाइस, हमारा जो पहला क्वेश्चन है उसको सॉल्व करने के लिए हम ये वाला आर्टिकल देखेंगे। In 24 hours Palestine faces an existential threat. तो ये है हामिद अंसारी जी के द्वारा लिखा गया है। आपको पता होगा हामिद अंसारी जी हमारे वाइस प्रेसिडेंट रह चुके हैं, एम्बेसडर रह चुके हैं और इनको बहुत अच्छी नॉलेज है पूरा जो है वेस्ट एशिया की ज्योग्राफी की एज वेल एज हिस्ट्री की। तो बहुत अच्छा इंसाइटफुल इसमें आर्टिकल लिखा गया है। तो जून 24 को यूएन सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुटेरेस ने एक वर्चुअल मीटिंग होल्ड की थी यूएनएससी की इजराइल पैलेस्टीन कॉन्फ्लिक्ट के ऊपर, और उन्होंने कहा था कि ये इजराइल पैलेस्टीन कॉन्फ्लिक्ट में वाटरशेड मूवमेंट है। अब वाटरशेड मूवमेंट क्या होता है, कई बार हमने डिस्कशन किया है। वाटरशेड का मूवमेंट, अगर आप ज्योग्राफी के स्टूडेंट हैं तो आपको पता होगा कि वाटरशेड जो है एक डिवाइडिंग लाइन होती है। तो एक डिवाइडिंग मोमेंट जहाँ से जो है इस कोर्स ऑफ हिस्ट्री पूरी चेंज हो जाए उसको हम वाटरशेड मोमेंट कहते हैं। तो ये इसराइल पैलेस्टीन कॉन्फ्लिक्ट का एक वाटरशेड मोमेंट है, क्योंकि इसराइल का जो प्लान था कि वो वेस्ट बैंक के पार्ट्स को एनेक्स करेगा, उससे जो है पैलेस्टीनियंस काफ़ी अलार्म हुए थे और इसराइलीज जो है बहुत सारे इसराइलीज और इंटरनेशनल कम्युनिटी भी अलार्म हुई थी। ऐसा एनेक्सेशन अगर होता है तो ये एक सीरियस वायलेशन होगा इंटरनेशनल लॉ का। तो एंटोनियो गुटेरेस जी ने कहा था कि इजरायली गवर्नमेंट जो है अपना अबेंडन, ये जो प्लान है एनेक्सेशन का उसे अबेंडन करे। उसके अलावा उन्होंने जो है मिडिल ईस्ट क्वार्टेट, क्वार्टेट में हमारे यूएसए, रशिया, यूरोपियन यूनियन और यूएन आते हैं, उनको कहा है कि वो जो मैंडेटरी रोल है उसको रिज्यूम करें। तो ये जो आपके चार जो है क्वार्टेट है, मतलब यूनाइटेड स्टेट्स है, रशिया है, यूरोपियन यूनियन है और यूएन है, तो ये चारों जो है मीडिएशन करते थे वेस्ट एशिया में और बीच में इन्होंने जो है पार्ट अपना ये रोल छोड़ दिया है। तो इनको कहा गया है कि आप मीडिएशन प्रोसेस दोबारा रिज्यूम करें। अगर हम इस एनेक्सेशन की बात करें तो ये एक वायलेशन है हमारे इंटरनेशनल लॉ का। तो देखिए Israeli prime minister Benjamin Netanyahu, जिनको है वहाँ पे बीबी भी बोला जाता है, उनका प्लान है कि वो ऑलमोस्ट थर्टी परसेंट जो है occupied West Bank, West Bank को जो है एनेक्स कर लेंगे। अब ये देखिए वेस्ट बैंक पहले ही ऑक्यूपेशन में है इसराइल की, उसको अल्टीमेटली एनेक्सेशन उसका कर लिया जाएगा। इससे ये जो है एनेक्सेशन जो है जितना भी पोस्ट 1967 हुआ था, जितने भी सेटलमेंट्स हैं वहाँ पे, उसके अलावा जो सराउंडिंग एरियाज़ हैं, जो एक्सेस रोड्स हैं, उन सबको जो है एनेक्स कर लिया जाएगा। तो देखिए वेस्ट बैंक में बहुत सारे इसराइली जो है सेटलमेंट्स ऑलरेडी हैं। इसराइली गवर्नमेंट ने वहाँ पे रोड्स बना रखी है, कनेक्टिविटी जो है प्रोवाइड कर रखी है, उन सबको जो है सिक्योरिटी देने के लिए इसको भी एनेक्सेशन का प्लान बनाया जा रहा है। तो इंटरनेशनल लॉ में एनेक्सेशन क्या होता है? एनेक्सेशन जो है एक फोर्सिबल एक्विजिशन होता है, ज़बरदस्ती आपने एक्वायर कर लिया किसी की टेरिटरी को, किसी दूसरे की टेरिटरी को, मतलब किसी एक स्टेट ने किसी दूसरे स्टेट के एक्सपेंस पर अगर कोई टेरिटरी ऑक्यूपाई की है तो उसको एनेक्सेशन कहा जाता है। प्रोफेसर नेथेनियल ए बर्मन जो कि ब्राउन यूनिवर्सिटी यूएसए से हैं, उन्होंने कहा कि अगर ये जो एक्शन है इवन if Israeli law इसको अलाउ कर देती है तब भी ये इंटरनेशनल लॉ के तहत इलीगल होगा और यूनिवर्सली एक्नॉलेज जो प्रिंसिपल होता है inadmissibility of acquisition of territory by force, इसको जो है नेगेट करेगा। तो ये जो है एक एक्सेप्टेड पोजीशन है कि इंटरनेशनल लीगल बॉडीज़ और आईसीजे में ये जो अगर इसराइल का एक्ट है ये सैंक्टिफाई नहीं हो पाएगा। ये पोजीशन जो है office of high commissioner human rights, UN human rights ने भी ली थी और उन्होंने जो है सोलह जून को कहा था कि ये जो एनेक्सेशन है ऑक्यूपाइड टेरिटरी का, ये एक सीरियस वायलेशन है charter of union nation United Nations का और जिनीवा कन्वेंशंस का, और ये फंडामेंटल रूल जो है यूएनएससी का और जनरल असेंबली का उसके अलावा अगेंस्ट है, और टेरिटरी ऑफ वॉर जो है उसको ऑक्यूपाई करना, एनेक्स करना बाय फोर्स ये इनएडमिसिबल होता है।
इन्होंने ये भी पॉइंट आउट किया था कि जो 53 ईयर ओल्ड इजरायली ऑक्यूपेशन है, इससे बहुत ज़्यादा ह्यूमन राइट वायलेशन हुए हैं पैलेस्टीनियन लोगों के ऊपर, और ये जो ह्यूमन राइट वायलेशन है ये इंटेंसिफाई हो जाएंगे एनेक्सेशन के बाद। जो बचेगा वेस्ट बैंक का वो जो है पैलेस्टीनियन बंटूस्तान होगा, आइलैंड होगा जो कि डिस्कनेक्टेड है लैंड से और कम्प्लीटली इसराइल के द्वारा सराउंडेड है, जिसका कोई टेरिटोरियल कनेक्शन नहीं होगा आउटसाइड वर्ल्ड से। इसराइल ने अभी रिसेंटली प्रॉमिस किया था कि ये परमानेंट सिक्योरिटी कंट्रोल करेगा मेडिटेरेनियन और जॉर्डन रिवर के बीच में। इसीलिए दो चीज़ें जो है एनेक्सेशन के साथ हो जाएंगी। पहली चीज़, दो लोग जो कि सेम स्पेस में रहते हैं उनको जो है रूल किया जाएगा सेम स्टेट से, बट उसके साथ साथ उनके पास अनइक्वल राइट्स होंगे। तो सेम स्टेट रूल कर रहा है बट राइट्स जो है अनइक्वल हो जाएंगे और ये कहीं ना कहीं अपार्थाइड के इक्विवेलेंट जो है साउंड करेगा। ये स्टेटमेंट ये कंक्लूड करता है कि इसराइल का जो भी पास्ट वायलेशन है, जहाँ पे उसने इंटरनेशनल लॉ को जो है वायलेट किया है, उसकी अकाउंटेबिलिटी होनी चाहिए और एक इम्प्यूनिटी जो है उसके ऊपर इम्पोज की जानी चाहिए इंटरनेशनल कम्युनिटी के द्वारा, जिससे कि वो इंटरनेशनल लॉज को वायलेट ना करे। नेतन्याहू जी की बात करें तो उनकी ब्रेवेडो के अलावा जो एक ओपिनियन पोल जो है कंडक्ट की गई थी इजरायली न्यूज़पेपर हार्तेज में मार्च को मार्च पिछले साल, और उसमें ये शो किया गया था कि, कि 28% इजरायलीज जो है एनेक्सेशन के खिलाफ हैं। सिर्फ 11% ने पूरे एनेक्सेशन को सपोर्ट किया। उसके अलावा जिसमें जो है पॉलिटिकल राइट्स भी होने चाहिए पैलेस्टीनियंस के पास, 16% ने annexation with no political rights की बात की और 15% ने पार्शियल एनेक्सेशन की बात की, 30% ने कोई व्यू एक्सप्रेस नहीं किया। एक और इंटरेस्टिंग अनप्रेसिडेंटेड एंट्रेंट है इस डिबेट में, एक आर्टिकल जो कि लिखा गया था इट्स ईदर एनेक्सेशन और नॉर्मलाइजेशन, ये हिब्रू में लिखा गया था यूनाइटेड अरब एमिरेट्स के एम्बेसडर के द्वारा जो कि वॉशिंगटन में है। और ये आर्टिकल जो है इजरायली न्यूज़पेपर येदित आर्नोहत में लिखा गया था। इसने अर्ज किया, इस इस आर्टिकल में अर्ज किया गया था इजरायली गवर्नमेंट से कि वो इस तरह के कंटेमिनेटेड मूव जो है ना ले, जो ये मूव करना चाहता है उसको ना ले। अब इसका फ़र्क क्या पड़ेगा? देखिए सबसे बड़ी बात है कि क्या इफेक्ट पड़ेगा अगर एनेक्सेशन हो जाता है पैलेस्टीन का। तो देखिए सबसे पहला जो कॉन्सिक्वेंस होगा ये होगा कि क्या पैलेस्टीनियंस जो कि एनेक्स एरिया में रहते हैं और जो कि 23% जो है प्रॉपर लैंड को रिटेन करते हैं, क्या उनकी प्राइवेट प्रॉपर्टी उनके नाम पे रह पाएगी? क्या उनके पास लीगल फ्रेमवर्क होंगे? क्योंकि यहाँ पे दो क्लास पॉपुलेशन हो जाएगी और यहाँ पे डिवीजन होगा एथनिसिटी के रूप पे, आ, कुछ को जो है इजरायली रेसिडेंसी मिलेगी और कुछ लोगों को जो है सब्जेक्ट्स ट्रीट किया जाएगा। तो क्या आ, फिर क्या एनेक्सेशन से कितने उनको राइट्स दिए जाएंगे, ये एक बहुत बड़ा क्वेश्चन है। तीसरा क्वेश्चन ये है कि क्या इनको पैलेस्टीनियंस जो कि एनेक्सेशन के वजह से इसराइल के अंडर आ जाएंगे, तो क्या उनको इसराइली अरब्स के साथ के जैसे ट्रीट किया जाएगा?
जैसे कि मुस्लिम, क्रिश्चियंस और ड्रूज जिनको ट्रीट वैसे ट्रीट किया जाता है, तो क्या इन पैलेस्टीनियंस को वैसे ट्रीट किया जाएगा, या फिर इनको जो है आ, इन इनके साथ साथ क्या इनके जो पैलेस्टीनियन होने के राइट हैं वो चले जाएंगे, ख़त्म हो जाएंगे। और सबसे बड़ी बात है सेल्फ डिटर्मिनेशन का जो राइट है क्या वो रिकॉग्नाइज होगा या नहीं होगा। क्या इस मूव का कोई डेमोग्राफिक कॉन्सिक्वेंस होगा? देखिए इसराइल फाउंडेशनल प्रोक्लेमेशन से कहता है कि ये जूइश स्टेट नहीं है, बट इसके ज़्यादातर जो इनहेबिटेंट्स हैं वो जूज़ हैं और ये स्टेट जो है जूज़ पर है, जहाँ पर भी वो लोग हों, वो जो भी कोई जू है कहीं पे भी वो दुनिया में, वो अगर आना चाहे तो वो इधर आ सकता है। ऑफिशियल जो आइडियोलॉजी है इसराइल की वो जियोनिज्म की है, जो कि एनालॉगस है बाकी डॉक्ट्रिन्स के साथ, जिसमें स्ट्रिंजेंट नेशनलिज्म की बात होती है ट्वेंटी सेंचुरी में जैसा था, मतलब फंडामेंटलिज्म है इधर। और इसको जो है एक कहीं ना कहीं इसको जो है डिस्क्राइब किया गया है इसराइल को एज ए कॉलोनाइजिंग एडवेंचर, और इसीलिए यहाँ पे जो है क्वेश्चन जो है आर्म फोर्सेस का जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट बन जाता है। जो एनेक्सेशन है उससे कितना जो है ह्यूमन राइट्स मिलेंगे पैलेस्टीनियंस को, ये एक बहुत बड़ा क्वेश्चन है जो पूरा वर्ल्ड कम्युनिटी को क्वेश्चन करना है इसराइल से, और ये हमें वेट एंड वॉच करके देखना है। 1967 में देखिए वॉर हुआ था और वहाँ पे इसराइल का जो एफर्ट उस वॉर के बाद है वो यही है कि सेटलमेंट का जो भी एफर्ट है उसको प्रोक्रेस्टिनेट किया जाए, डिले किया जाए और चेंज जो है स्टेटस को को ऑन ग्राउंड चेंज किया जाए। आज के टाइम में इसराइल जो है मेंबर है इंटरनेशनल कम्युनिटी का और कंट्रीब्यूट करता है इंटरनेशनल कोऑपरेशन में। इसने नॉर्मलाइज कर लिए है अपने रिलेशंस बहुत सारी कंट्रीज़ के साथ। ये कमिटेंट है आ, मतलब ग्लोबल एक्सेप्टेड नॉर्म्स, मतलब ग्लोबली जो जो भी सेटल नॉर्म्स हैं उनको कमिट करता है कि वो यूज़ करे, मतलब उनको ऑब्जर्व करेगा। बट ये जो रिलक्टेंस है जहाँ पे एक पर्टिकुलर नॉर्म जो एनेक्सेशन से संबंधित है उसके लिए रिलेक्टेंट है, और इसीलिए और इसका रीज़न ये है कि इसराइल के पास सपोर्ट है बहुत पावरफुल फ्रेंड्स का, जैसे कि यूएसए का, और ये जो है जियोपॉलिटिक्स को चेंज करने में कहीं ना कहीं इसराइल की मदद कर रहा है। रिकॉर्ड जो पैलेस्टीनियंस का क्या का है वो रेजिस्टेंस काफ़ी टाइम से चालू है। आपने एक मूवी देखी होगी म्यूनिक, तब आपने देखा होगा किस तरह से इसराइल के जो एलिट टीम थे उसके बहुत सारे लोग जो है आ, वो मारे गए थे पैलेस्टीनियन लिबरेशन आर्मी के द्वारा ओलंपिक विलेज में जाकर के। तो ये पैलेस्टीनियन रेजिस्टेंस है और प्रोटेस्ट मूवमेंट जो है चालू हैं ऑल ओवर द वर्ल्ड. ये शो करता है कि इनजस्टिस और डिनाइल ऑफ राइट जो है परमानेंट नहीं हो सकते। जेम्स जीन जेकस रूसो ने एक बार कहा था कि strongest is never strong enough to always be a master unless he transforms his power into right and obedience into duty. तो देखिए यहाँ पे एक बहुत अच्छी ये कोट है जिसको आप यूज़ कर सकते हैं। स्ट्रॉन्गेस्ट जो है हम परमानेंटली कभी इतना स्ट्रॉन्ग नहीं होता कि किसी को दबा के रख सके।
और जब भी थोड़ी सी वीकनेस आएगी तभी जो ऑपरेस्ड है वो जो है स्ट्राइक बैक करेगा। इसीलिए अल्टीमेटली आपको जो है स्ट्रॉन्ग मास्टर को अपनी पावर को ट्रांसफॉर्म करना होगा राइट्स में, और जो स्लेव है उसकी ओबीडियंस को ट्रांसफॉर्म करना होगा ड्यूटी में, तभी एक पीसफुल रिजोल्यूशन किया जा सकता है। अब इसका इम्पेरेटिव इंडिया के लिए क्या पड़ेगा, इंडिया कैसे डिप्लोमेटिक बाइंड में आया है। इंडिया के जो है संबंध इसराइल और पैलेस्टीन दोनों से अच्छे हैं। इंडिया का फ्रेंडशिप पैलेस्टीनियन लोगों के साथ है और इंडिया ने जो है इन प्रिंसिपल सपोर्ट किया है उनके कॉज के लिए। और इंडिया ने और ये जो है इवन हमारी इंडिपेंडेंस से पहले हम इन पैलेस्टीन को सपोर्ट करते आए हैं। ग्लोबल स्टेज पे इनवेरिएबली हमने जो है यूएन सिक्योरिटी काउंसिल और जनरल असेंबली में हमेशा पैलेस्टीनियन के कॉज को सपोर्ट किया है। इवन हमारे इसराइल के साथ जो रिलेशनशिप है काफ़ी स्ट्रेंथन हुए हैं हाल फिलहाल में, और हमारी बहुत स्ट्रैटेजिक रिलेशनशिप है इसराइल के साथ, जहाँ पे हमारी डिफेंस डील्स जो है काफ़ी सारी इसराइल के साथ की हुई है। तो ऐसे एक क्रूशियल जंक्चर में हमारे लिए हम अगेन जो है एक डिप्लोमेटिक फिक्स में आ गए कि हम किसको सपोर्ट करें। इसराइल को करते हैं तो हम जो है पैलेस्टीनियंस को जो है कहीं ना कहीं उनके अगेंस्ट जाएंगे, और ये आ, हमारे जो है नेशनल अगेन हमारी फ्रेंडशिप के लिए नहीं इक्वल नहीं, सही नहीं होगा, मॉरली हमारे लिए सही नहीं होगा, और एक बहुत बड़ी जो मुस्लिम कम्युनिटी है उसके अगेंस्ट भी हम कहीं ना कहीं अपना पोस्चरिंग करेंगे। और अगर हम पैलेस्टीन के साथ जाते हैं, इसराइल के अगेंस्ट जाते हैं, तो अगेन हमारा जो है ये ऑल वेदर फ्रेंड रहा है इसराइल। इवन हमारा 1971 का जो वॉर हुआ था वहाँ पे इसराइल ने बहुत इंपॉर्टेंट हमारी हेल्प की थी टेक्नोलॉजी और डिफेंस प्रोवाइड करके। तो ये कहीं ना कहीं ऐसा क्रिटिकल जंक्चर है जहाँ पर हमारे लिए बहुत सारी प्रॉब्लम्स हैं, डिप्लोमेटिक हमारे लिए एक फिक्स क्रिएट हुआ है। अब अगर हम सपोर्ट करते हैं इस एनेक्सेशन को तो हम कंट्रवेंशन करेंगे इंटरनेशनल लीगालिटी का और अपने कमिटमेंट्स का जो हमने पैलेस्टीनियन लोगों को दिए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो हमारा है वो हमें देखना है इस वाले आर्टिकल से, grain aplenty and the crisis of hunger. तो देखिए इकोनॉमिक क्राइसिस जो है कंटिन्यू हुआ है बिकॉज जो हमारा लॉकडाउन हुआ उससे बहुत बड़ी जो है लोगों, और वो भी एक लंबे टाइम तक चला, उससे कहीं ना कहीं लोगों के लाइव्स और लाइवलीहुड पे बहुत बड़ा असर पड़ा है। और बहुत सारे लोग ऐसे थे जो एकदम बाउंड्री पे थे, आ, उनकी जो है हैंड टू माउथ थे, उनके पास सेविंग्स नहीं थी सफिशेंट, उनको जो है बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम फेस करनी पड़ी है। अब ये इकोनॉमिक क्राइसिस कंटिन्यू कर रहा है और हेल्थ सिस्टम धीरे धीरे क्रम्बल डाउन कर रहा है क्योंकि हमारी जो बर्डन है कोविड केसेस के वो बढ़ते जा रहे हैं। ऐसे में एक चीज़ क्लियर है कि हमें जो है वापस जा कर के जो नॉर्मल चीज़ें थी उनको लाने में, नॉर्मलाइज करने में काफ़ी टाइम लगेगा। अनएम्प्लॉयमेंट काफ़ी हाई है और जो लॉस्ट लाइवलीहुड है उसको रीबिल्ड करने में थोड़ा सा टाइम लगेगा। इंडिया ऑलरेडी एक इकोनॉमिक स्लो डाउन फेस कर रहा था इवन बिफोर कोविड, और हमारे यहाँ पे इनइक्वालिटी का लेवल काफ़ी हाई है। टॉप 90% जो इनकम जनरेट करते हैं वो केवल 1% ऑफ इंडियंस हैं, बाकी हमारी जो 10% ऑफ इनकम है वो 90% लोगों के पास जाती है। तो ये जो इनइक्वालिटी है ये और ज़्यादा बढ़ जाएगी because of economic slow down. फिर जो हमारे इंटरवेंशंस थे जहाँ पे रिवाइव करने की कोशिश की गई थी डिमांड को और एम्प्लॉयमेंट क्रिएट करने की कोशिश की गई थी, उसके लिए वो जो है इतनी सक्सेसफुल शॉर्ट टर्म में नहीं हो पाएगी। इसीलिए ये ज़रूरी है कि फूड सपोर्ट हमें हम प्रोवाइड करें in the form of free या सब्सिडाइज ग्रेन्स, जो कि सभी के लिए अवेलेबल हो बिना किसी डिसरप्शन के। अब हम गवर्नमेंट का रिस्पॉन्स देखते हैं क्या रहा हंगर क्राइसिस को डील करने के लिए। हंगर को एड्रेस करने के लिए सेंट्रल गवर्नमेंट ने अनाउंस किया था अपने प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना के तहत कि वो कम से कम पाँच ग्रेन फूड फाइव पाँच किलोग्राम फूड ग्रेन्स और वन किलोग्राम पल्सेस जो है फ्री प्रोवाइड करेगा उन लोगों के लिए जो कि बेनिफिशरीज हैं नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट के, तीन महीने के लिए ये प्रोवाइड किया जाएगा। अब ये देखिए जो बेनिफिशरीज हैं नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट के, उनको जो है सो ये जो प्रधानमंत्री जन ये आपका जो योजना में दिया गया था, प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना में जो भी फूड ग्रेन दिया गया था, ये टेम्पररी प्रोविजन था और केवल दो महीने के लिए किया गया था। अब देखिए क्या करना चाहिए। बहुत बार जो है आर्ग्यू किया गया था कि पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम में बहुत एक्सक्लूजन एरर आता है, मतलब बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जिनके जो जो है बेनिफिशरी होने चाहिए पर उनके पास जो है प्रॉपर डॉक्यूमेंट्स नहीं है या वो अपने स्टेट में नहीं है, इसलिए उनको जो है ये नहीं मिल पाता है। आ, तो ऐसे में कहीं ना कहीं ये कहा गया है कि आत्मनिर्भर तो हमें क्या करना चाहिए इसके लिए, हमें जो है पीडीएस सिस्टम जो है यूनिवर्सल कर देना चाहिए जिससे कि अभी कोई एक्सक्लूड ना हो। तो इसको हम टेम्परेरी बेसिस पे कर सकते हैं। एक और नीड ये है कि हम जो है फूड सपोर्ट जो हमने अनाउंस किया था प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना के तहत और आत्मनिर्भर भारत पैकेज के तहत, उसको एक्सटेंड करना चाहिए लॉन्गर पीरियड के लिए, क्योंकि ये दोनों चीज़ें जो है जून में एंड हो जाएंगी। फिर जो प्रेसिडेंट है इंडियन नेशनल कांग्रेस पार्टी के सोनिया गांधी, उन्होंने जो है प्राइम मिनिस्टर को लिखा था पिछले वीक कि आप फ्री डिस्ट्रीब्यूशन है फूड ग्रेन्स का, उसको सितंबर तक कम से कम एक्सटेंड कीजिए, जो कि मतलब तीन महीने और होगा। ये और ये भी रिपोर्ट किया गया है कि union minister for consumer affairs, food and public distribution Ramvilas Paswan ji ने फूड एक वीडियो कॉन्फ्रेंस में कहा था कि दस स्टेट्स ने उनको लिखा है कि ये जो डिस्ट्रीब्यूशन है तीन और महीने के लिए एक्सटेंड किया जाए। गवर्नमेंट ने अभी ऐसा कोई एक्सटेंशन अनाउंस नहीं किया है। गवर्नमेंट जो है ये इंडिकेट कर रही है कहीं ना कहीं कि जो सारी प्रॉब्लम्स हैं एक्सक्लूजन की, ये रिजॉल्व हो जाएंगी जैसे ही one nation one card scheme जो है एक्सपैंड की जाएगी पूरे कंट्री में, जो कि सपोज्ड है कि वो अचीव हो जानी चाहिए 2021 तक। वन नेशन वन कार्ड के तहत एक बेनिफिशियरी बेनिफिशियरी जो है राशन की एंटाइटलमेंट किसी भी एन एफ एस ए शॉप या फेयर प्राइस शॉप से ले सकता है कंट्री में अपने आधार नंबर और बायोमेट्रिक ऑथेंटिकेशन को, को यूज़ करके। तो अपेरेंटली ये पॉसिबल होगा जब आधार नंबर सभी मेंबर्स के पास हो जो कि एनलिस्टेड हैं राशन कार्ड में और उनको सीड किया गया हो राशन कार्ड से। उसके अलावा ट्रांजैक्शन जो है पीडीएस में उनको जो है हमें डिजिटल प्लेटफॉर्म पे, एक डिजिटल प्लेटफॉर्म पे लेकर आना होगा। और ये जो है ऑपरेशनल करना अभी ऑलरेडी ट्वेंटी स्टेट्स में ऑपरेशनल है, बट जहाँ पर भी ऑपरेशनल है वहाँ पे भी ये देखा गया है कि कुछ स्टेट्स में जो है बाकी स्टेट्स के लोगों को राशन जो शॉप वाले हैं वो रेशन नहीं देते हैं, तो ये कहीं ना कहीं एक प्रॉब्लम है। फिर बायोमेट्रिक ऑथेंटिकेशन ये दूसरी प्रॉब्लम है। पोर्टेबिलिटी अगर स्टेट्स में करनी है तो एक वैलिड कंसर्न है कि किस तरह से जो है एंटाइटलमेंट दिया जाएगा माइग्रेंट वर्कर्स को। वन नेशन वन कार्ड में एक प्रॉब्लम ये है कि यहाँ इसको जो है हम सॉल्व करने के लिए आधार कार्ड यूज़ करना चाह रहे हैं। अब एक्सपीरियंस जो बायोमेट्रिक ऑथेंटिकेशन से ये रहा है वो ये है कि पॉइंट ऑफ सेल मशीन में कहीं ना कहीं एक्सक्लूजन रह जाता है मार्जिनलाइज्ड लोगों का, बहुत सारे रीजंस की वजह से, जैसे कि नेटवर्क नहीं आ रहा है तो एक्सक्लूड हो जाते हैं। फिर कभी-कभी जो है फिंगर प्रॉपरली रीड नहीं होती, ऑथेंटिकेशन फेलियर हो जाता है, तो ये एक्सक्लूजन जो है बढ़ जाते हैं। इन कंसर्न्स को अगर हम हाल फिलहाल के लिए साइड कर भी दें तो ये भी नोट करना चाहिए कि वन नेशन वन कार्ड एक सॉल्यूशन नहीं है, क्योंकि अभी जो हंगर क्राइसिस है वो इमीडिएट है और वन नेशन वन कार्ड जो है ट्वेंटी ट्वेंटी वन तक जो है इम्प्लीमेंट किया जाएगा, ये गवर्नमेंट के द्वारा कहा गया है, स्टेटेड फैक्ट है। और ये हम देखते हैं कि जितना भी हम गोल बनाते हैं वो उतना तुरंत अचीव नहीं होता, तो ट्वेंटी ट्वेंटी वन की जगह आप कह सकते हैं ट्वेंटी ट्वेंटी टू तक ही अचीव हो पाएगा, तो तब तक हमारा जो हंगर क्राइसिस है वो इन ह्यूमैनिटेरियन प्रोपोर्शन ले चुका होगा। इसीलिए नीड ऑफ द आवर अभी है, ना कि बाद में। तो ये एक बहुत बड़ा जेन्युइन कंसर्न है जो जिसको एड्रेस करना अभी हाल फिलहाल में ज़रूरी है। इंटीग्रेटेड मैनेजमेंट अगर पीडीएस का किया जाए तो उससे रियल टाइम डेटा जो मिलता है वो ये शो करता है कि मई में ऑलमोस्ट जो है टोटल 378 ट्रांजैक्शंस हुए थे, जिसमें 3077 बेनिफिशरीज थे under one nation one card और 479 ट्रांजैक्शंस हुए थे, मतलब 3856 बेनिफिशरीज थे जून में। तो ये फिगर जो है अप्रैल के लिए और भी लोअर है। आयरोनिकली ये भी कहा गया है वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग में कि जो स्कीम है वो बेनिफिट देगी माइग्रेंट वर्कर को, स्टैंडर्ड को और नीडी को, जिससे कि वो अपने कोटा का फूड ग्रेन जो है एक्सेस कर पाए वन नेशन वन कार्ड की पोर्टेबिलिटी से। तो देखिए ट्रांजैक्शन बहुत कम है। उसके बाद कित, अगर आपने माइग्रेंट लेबर का ही वो देखा होगा, टोटल स्ट्रेंथ देखी होगी तो बहुत ज़्यादा थी, तो कहीं ना कहीं ये जो है सफिशिएंट नहीं है। फिर ग्रेनरीज की अगर हम बात करें तो इस बार का जो फूड रहा था, जो इस बार की वीट प्रोडक्शन रही काफ़ी अच्छी रही है, बम्पर वीट वीट रहा है। अगर हम unmilled paddy food grain stock FCI के पास देखें तो almost 100 million tons metric tons का है। बफर स्टॉक का जो नॉर्म है वो 41 मिलियन मैट्रिक टन्स का है, तो 59 मिलियन मैट्रिक टन्स हमारे पास एडिशनल है जिसको हम प्रोक्योर यूज़ कर सकते हैं। और ये जो है एक और वीक अगर प्रोक्योरमेंट का जो ओपन है अराबी मार्केटिंग सीजन से, इससे कहीं ना कहीं और भी हमारा प्रोक्योरमेंट टोटल बढ़ जाएगा। तो हमारे पास प्रोक्योर्ड जो वीट है काफ़ी अच्छा है, काफ़ी ज़्यादा है। फूड ग्रेन्स हमारे पास सफिशिएंट है। और यूनिवर्सलाइज्ड अगर हम पीडीएस देते हैं 10 किलोग्राम फूड पर पर्सन अगले चार महीने के लिए, तो भी हमारा केवल 47 मिलियन मीट्रिक टन्स जो है खर्च होगा।
इस अजम्पशन पे कि 85 परसेंट पॉपुलेशन एक्चुअली जो है राशन को यूज़ कर रही है। तो ये हम सेफली एज्यूम कर लेते हैं कि रिच जो है ऑटोमेटिकली सेल्फ सेलेक्ट कर लेंगे अपने आप को इस सिस्टम से बाहर। तो इसीलिए आप कह सकते हैं कि जो एक्चुअल रिक्वायरमेंट है वो काफ़ी कम पड़ेगी, 47 मिलियन मैट्रिक टन से कम पड़ेगी। तो इसीलिए ये क्वेश्चन एक जो लूम करता है कि क्यों नहीं हम यूनिवर्सलाइज कर लें पीडीएस सिस्टम को अभी फ़िलहाल के लिए टेम्प्रेरी बेसिस पर, जिससे कि जो फूड स्टॉक है वो हमारे पास हाई है, हंगर क्राइसिस चल रहा है, तो हंगर क्राइसिस को हम सही से सॉल्व कर सकें। उससे पहले भी ओपन मार्केट सेल सिस्टम में ये हमारा एक्सपीरियंस रहा है कि बहुत ज़्यादा होप नहीं मिलता है, बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल नहीं रहता है। इसीलिए बेस्ट जो स्ट्रैटेजी रहेगी गवर्नमेंट के पास वो है कि जो भी हमारे पास फूड ग्रेन्स हैं, एक्सेस जो रॉट कर रहे हैं एफसीआई के गोडाउन्स में, उनको ओपन करके हम उसको यूज़ करें लोगों की हंगर क्राइसिस से मीट करने के लिए। देखिए चूज़ करना ऑप्शन में, आ, ये देखिए ऑप्शन हो जहाँ पे लोग हंगरी जाएं और दूसरा ऑप्शन हो कि जहाँ पर हमारा फूड जो है एफसीआई में रॉट करता रहे, तो ये कोई ऑप्शन नहीं है। ये काफ़ी, अगर हम इसको चूज़ करते हैं तो ये एक क्रिमिनल है और ये काफ़ी जो है एक वेलफेयर स्टेट के लिए सही ऑप्शन नहीं है। इसीलिए गवर्नमेंट को अपने कार्ड्स सही से देख करके तब प्ले करने चाहिए। तो नेक्स्ट आर्टिकल आज जो हमें देखना है वो है कॉशियस बट फर्म। यहाँ पे देखिए इंडिया और चाइना का जो अभी कंटिन्यूड स्ट्रगल है उसमें एक कल नया ट्विस्ट आया जब 59 जो ऐप्स थी चाइना की उनको बैन कर दिया गया है। डिप्लोमेटिक आज आज जो है चाइना का और इंडिया का डिप्लोमेटिक हल बातचीत होनी है, उससे एक रात पहले ये जो बैन किए गए हैं, इससे कहीं ना कहीं एक क्लियर मैसेजिंग दी गई है इंडिया के द्वारा चाइना को कि India is ready to use trade as an instrument of conflict. मतलब कॉन्फ्लिक्ट अगर होगा तो ट्रेड को इंडिया जो है नेगोशिएटिंग टेबल पर लाने के लिए तैयार है। इंडिया के अंदर वो कैपेसिटी है और इंडिया के अंदर वो विलिंगनेस और फर्मनेस है। अब आपने यूएसए के कॉन्टेक्स्ट में देखा होगा कि यूएसए ऑफन ये करता है। फॉर एग्जाम्पल आपने देखा होगा जब यूएसए का ट्रेड वॉर शुरू हुआ था तब यूएसए ने सबसे पहले हुआवे की जो आ, की जो ओनर थी उनकी बेटी को सबसे पहले अरेस्ट किया था और हुआवे के लोगों के ऊपर सैंक्शंस लगाए थे। तो कहीं ना कहीं आप देख सकते हैं, देखिए मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स ने बहुत बार ये बोला है कि एलएसी में जो भी सिचुएशन है वो डायलॉग के थ्रू जो है हम सॉल्व करेंगे। अपने लेटेस्ट स्टेटमेंट में भी ये दिया है, बट कहीं ना कहीं ये क्लियर कर दिया है अपने इस मूव से कि चाइना की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो पीस और ट्रैंक्विलिटी को रिस्टोर करे एलएसी पर, और ये चीज़ इसके बिना जो है डायलॉग डायलॉग प्रोसेस फर्दर नहीं चल पाएगा। उसके अलावा अपनी अपना जो भी हमारा कंटिन्यूस बिल्डअप है जहाँ पे हम प्रेशर पॉइंट बना के मेंटेन किए हुए हैं, ट्रेड के ऊपर हम रिस्ट्रिक्शंस डाल रहे हैं, तो उससे कहीं ना कहीं हमारा जो एक क्लियर वार्निंग है चाइना के लिए कि कंटिन्यूएशन अगर होता है इस सिचुएशन का तो एटमॉस्फेयर ख़राब होगा, रिलेशनशिप्स ख़राब होंगे और स्टेटस को जो है करंटली जो चाइना ने मेंटेन किया हुआ है ये अनएक्सेप्टेबल है। उसके अलावा अगर हम बात करें कि जो ट्रूप्स और वेपनरी चाइना ने अमास की थी उसमें चाइना ने क्लियरली 1993 के जो हमारा एग्रीमेंट हुआ था बॉर्डर पीस और ट्रैंक्विलिटी का, उसको वायलेट किया है। उसके अलावा जो यूसेज था वेपन्स का वो भी क्लियर वायलेशन था 2005 की पीस ट्रीटी का और 1993 की पीस ट्रीटी का। तो चाइना के जो एक्शंस हैं वो डिकेड्स ऑफ केयरफुल नेगोशिएशंस की जो भी उन्हें बाउंड्री सेट की थी उसको कहीं ना कहीं तोड़ते हुए नजर आ रहे हैं। अब देखिए, अगर आप मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स के स्टेटमेंट्स को देखेंगे तो ये कहीं ना कहीं इनएविटेबल है कि गवर्नमेंट को कोई प्रोबिंग होगी, क्वेश्चनिंग होगी कि इतना ज़्यादा जो ट्रूप मोबिलाइजेशन हुआ चाइना के द्वारा तब आ, हमें क्यों नहीं पता चला, ये हम कई बार ही क्वेश्चनिंग कर चुके हैं। कुछ और क्वेश्चंस जो मेंटेन रहेंगे वो हैं कि मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर का जो कंसिस्टेंट स्टैंड है कि चाइनीज़ ट्रूप इंडियन एलएसी को क्रॉस करके नहीं आए थे या सिर्फ अटेम्प्टेड ट्रांसग्रेशन थे पीएलए के द्वारा, जबकि सैटेलाइट पिक्चर्स ने क्लियरली शो किया था कि टेंट बिल्डअप था इंडिया के अंदर, इंडिया की एलएसी के अंदर की तरफ। तो इससे जो है हमारी जो स्टैंड लोकल स्टैंड आई है एलएसी को लेकर के वो कहीं ना कहीं वीकेन होती है। गवर्नमेंट को अब क्लैरिटी देनी होगी, नेशन को चैलेंजेस और जो भी स्टेप्स हैं आगे लेने वाले उसके बारे में बताना होगा और ये जो है पूरा पूरा इंश्योर करना होगा कि स्टेटस को एंटे जो है रिस्टोर किया जाए मई वाली पोजीशन से पहले चाइना के द्वारा। हर स्टेप, चाहे वो मिलिट्री एक्शन हो, चाहे इंटरनेशनल सपोर्ट हो, चाहे सैंक्शंस हो, चाहे चाइनीज़ बैन हो प्रोडक्ट के ऊपर उसमें, या फिर पार्टिसिपेशन हो चाइनीज़ टेलीकॉम कंपनीज का, उसके उस, उन सबके सीरियस कॉन्सिक्वेंसेज हैं और उनको जो है वाइड कंसल्टेशन के थ्रू जो है लेना होगा गवर्नमेंट को और साइमल्टेनियसली लोगों को प्रिपेयर करना होगा कि क्या आ सकता है। तो ये प्रिपरेशन भी काफ़ी ज़रूरी। नेक्स्ट आर्टिकल है लेजिटिमेट कंसर्न। तो आपने देखा होगा कि रिसेंटली एक लेटर लिखा गया था नागालैंड के चीफ मिनिस्टर को वहाँ के गवर्नर आर एन रवि के द्वारा, जहाँ पे उन्होंने जो है चीफ मिनिस्टर से कहा था कि लॉ एंड ऑर्डर पूरी तरह से स्टेट में कोलैप्स कर गया है, आर्म गैंग्स जो कि इंडिया की सोवरेनिटी और इंटीग्रिटी को क्वेश्चन कर रहे हैं और वो अथॉरिटी को चैलेंज कर रहे हैं क्योंकि वो एक्सटॉर्शंस और सिफनिंग ऑफ कर रहे हैं फंड्स की, डेवलपमेंटल वर्क्स को रोक रहे हैं। अब ये जो गवर्नमेंट है नागालैंड में, तो वो फिलहाल जो है नेशनलिस्टिक डेमोक्रेसी डेमोक्रेटिक प्रोग्रेसिव पार्टी की गवर्नमेंट है और इसमें बीजेपी एक कोalition पार्टनर है। तो गवर्नर का इस तरह का जो राइटअप था जहाँ पे ये बात कही गई थी कि ट्रांसफ़र और पोस्टिंग जो ऑफिशियल्स की की जा रही है वो बिना उस उनके अप्रूवल के की जा रही है, जबकि ये प्रपोज्ड आर्टिकल thirty seven thirty three seventy one A का सब क्लॉज वन और उसका सब क्लॉज बी के तहत कि जो भी पोस्टिंग्स और ट्रांसफर्स होंगी वो गवर्नर की अप्रूवल से होनी चाहिए। तो वो एक कंसर्न्स दिखा रहे थे सोसाइटी, सिविल सोसाइटी की कि लॉ लॉ और ऑर्डर जो है वो स्लाइड हो रहा है, इलीगल कलेक्शंस किए जा रहे हैं आर्म्ड ग्रुप्स पर, और ये इशू काफ़ी लंबे टाइम से इस एरिया में नागालैंड में महसूस किया जा रहा है। अपने रिस्पांस लेटर में insurgent nationalist socialist council of Nagaland Nagalim Isak Muivah N S C N I M इसमें जो है ये कहा गया कि वो सीज फायर ऑब्जर्व कर रहा है गवर्नमेंट के साथ और ग्रुप केवल जो है टैक्सेस कलेक्ट कर रहा है, ये सजेस्ट करते हुए कि गवर्नर इनएक्यूरेटली डिस्क्राइब कर रहे हैं ऑन ग्राउंड सिचुएशन को। अपने इस लेटर में ये जो लेटर है इससे कहीं ना कहीं डिफ़िकल्ट सिचुएशन क्रिएट हुई है। दोनों लेटर्स से जो एक वहाँ की लोकल गवर्नमेंट है उसके लिए डिफ़िकल्ट हुई है सिचुएशन। अब देखिए जो पीस एकॉर्ड था जो इंसर्जेंट ग्रुप्स के साथ साइन किया गया था नागा कॉन्फ्लिक्ट को कहीं ना कहीं ख़त्म करने के लिए, उसमें ये जो है सेंटर के पुश से फाइनली कंक्लूड हुआ था पिछले साल। मिस्टर रवि जो कि अभी वहाँ के गवर्नर हैं वो इस सेंटर के चीफ इंटरलॉक्यूटर है थे और ये इंटरलोक्यूटर की पोजीशन उन्होंने 2015 से अपना के रखी हुई थी, तो उनको बहुत अच्छी जानकारी है वहाँ के इंसर्जेंट ग्रुप्स के बारे में और उन्होंने इंसर्जेंट ग्रुप्स के साथ जो है बातचीत की थी, पीस प्रोसेस साइन करने में उन्होंने जो है एक बड़ी भूमिका निभाई थी। अब ये पीस, ये फाइनली जो अब ऑन ग्राउंड सिचुएशन चल रही है वो पीस प्रोसेस को कहीं ना कहीं इन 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 टोटलिटी ऑब्जर्व नहीं किया जा रहा है। N S C N I M की ऑब्स्टेंसी मतलब जिद कि वो एक सेपरेट फ्लैग रिटेन करेगा, आ, उसके अलावा उसकी अनविलिंगनेस की वो पैरेलल एडमिनिस्ट्रेटिव जो स्ट्रक्चर बना के रखा हुआ है, पैरामिलिट्री जो उसने स्ट्रक्चर बना के रखा हुआ है उसको वो जो है तोड़ने के लिए, डिसमेंटल करने के लिए तैयार नहीं है। इससे बाकी जो नागा ऑर्गेनाइजेशंस हैं उनके अंदर डिस्ट्रस्ट क्रिएट होता है और उस उससे कहीं ना कहीं जो कोर आइडियोलॉजी है नागालिम की वो उससे और इनहेरेंट डिफ़िकल्टीज क्रिएट होती हैं और बाकी जो इंस्टीट्यूशंस हैं वो इस कॉन्फ्लिक्ट को मेंटेन करने में कहीं ना कहीं तैयार, मतलब कॉन्फ्लिक्ट कहीं ना कहीं राज्य ऑन ग्राउंड चल रही है। तो इवन पीस प्रोसेस साइन होने के बावजूद भी, सीज फायर साइन होने के बावजूद भी ऑन ग्राउंड जो है सिचुएशंस चेंज नहीं हुई है। इसीलिए ये एक ज़रूरी होगा कि अब सेंटर जो है इंटरलोक्यूटर का एक्सटेंशन करे और मिस्टर रवि को कहीं ना कहीं एक मौका दे कि वो इस प्रॉब्लमेटिक इशू को एड्रेस करें और इसके लिए उनको जो है अथॉरिटी असर नहीं करनी होगी स्टेट गवर्नमेंट से, बल्कि पेशेंटली जो है पीस प्रोसेस के ऊपर रिफोकस करना होगा और सारे ग्रुप्स को एक साथ ला करके तब ये इंश्योर करना होगा कि ग्रुप्स अल्टीमेटली जो है पैरेलल जो भी उन्होंने एडमिनिस्ट्रेटिव स्ट्रक्चर क्रिएट कर रखा है उसको डिसमेंटल करने के लिए तैयार हो जाएं और जो आइडियोलॉजी है सेंटर की और कॉन्स्टिट्यूशन की उसको मानने के लिए तैयार हो जाएं और इस तरह की इलीगल एक्सटॉर्शंस ना हो जिससे कि ऑन ग्राउंड जो है सिचुएशन इंप्रूव हो सके। तो आज के डिस्कशन में इतना ही। अगर आपको पसंद आया हो तो लाइक करना ना भूलें। Thanks a lot and have a good day.